हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल टेक्निकल समय। दोस्तों, आज हम आपको जो philips की ऑटोमेटिक press आती हैं iron, उनको repair करके बताएंगे। उनमें कई बार रोड भी, मतलब उसका एलिमेंट जो होता है वो भी ठीक होता है, ऑटो कट भी ठीक होता है, लेकिन वो ऑन नहीं होती, वायर वगैरह भी ठीक होता है। इसको आप पूरा कैसे खोल सकते हैं, कैसे सेट कर सकते हैं और उसमें क्या परेशानी आती है अधिकतर, और इसको आप कैसे सही कर सकते हैं, तो इसके लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना है और ध्यान से देखना है।
दोस्तों, मेरे पास ये press है philips की कंफर्ट फिट। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर किस तरह आपको इसको खोलना है और किस तरह आप इसको repair कर सकते हैं। अधिकतर ये फॉल्ट नई press में आता है कुछ टाइम बाद। तो आप यहाँ पर इसका मॉडल देख लें। और सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले एक पीछे इसमें पेच लगा हुआ होता है, स्क्रू ड्राइवर की मदद से उसको खोल लेना है। आप यहाँ देख सकते हैं ये पेच है और इसको आप पेचकस से खोल लेंगे। मैं इसको खोलकर आपको अलग हटा के दिखाऊंगा और इसके बाद आगे से ये खुलेगा किस तरह, आपको देखना है। मैंने वीडियो को फास्ट किया हुआ है, अगर मैं इसको स्लो बनाता तो ये काफ़ी लंबा हो जाता, इसलिए मैंने वीडियो को थोड़ा फास्ट किया हुआ है। लगभग 10-15 मिनट आपके इसमें लगेंगे repair करने में। और मैंने आपको मात्र 8 मिनट में repair करके बताई है इस वीडियो में। इस तरह ये बाहर का आपको निकाल लेना है और इस पर अगर कार्बन जमा हुआ है तो उसको साफ़ कर ले। जब वापस फिट करें तो साफ़ करके इसको लगाएं। और एक पतला पेचकस लेकर एलाइनर जिसको हम बोलते हैं उसकी मदद से इसको खोल लें। यहाँ पे ये पेच लगा हुआ है। इसके बाद ये लॉक इसका खुल जाएगा ऊपर का, ये क्लिप हटेगी यहाँ से। आप देखें कि किस तरह हटाना है आपको। आ, सारे स्टेप फॉलो करने हैं आपको और इस तरह आप आसानी से इसको खोल पाएंगे। तो यहाँ पे जब आप इसको ऊपर की तरफ दबाएंगे तो ये आसानी से आपका हट जाएगा। इसके बाद इसमें अब आगे एक पेच है और इसको नॉब को हटा लीजिए और नॉब हटाने के बाद आगे एक पेच है और दो पेच पीछे हैं इसमें। ये पेच आपको खोल लेना है और ये जब खुल जाएगा तो दो पेच आपके पीछे हैं, इनको खोल लीजिए। और इसके बाद जो इसके कनेक्शन है उनको हटा लीजिए। उससे पहले आप इसके कनेक्शन चेक कर सकते हैं और सारे कनेक्शन पे सिंबल बना हुआ होता है न्यूट्रल फेस और अर्थिंग का। यहाँ पे जहाँ ये तार लगेंगे वहाँ पर ये वाइट कलर का जो फ्रेम है press का, इस पर इसका सिंबल बने हुआ होता है। अर्थिंग का निशान है और न्यूट्रल फेस का है और इस तरीके से आप इसको लगा सकते हैं। सबसे फर्स्ट में अर्थिंग का है, फिर फेस का है, फिर न्यूट्रल का है। यहाँ पे तार भी लगे हुए हैं और इंडिकेटर का अलग ही वायर होता है। इसके बाद ये तीन पेच आपको यहाँ से खोल लेने हैं। जब ये तीन पेच आपके अलग से खुल जाएंगे तो आपका press बिल्कुल open हो जाएगा। अब इसके बाद इसमें अधिकतर खराबी आती है ऑटो कट की, मतलब जो ऑटोमेटिक ट्रिप होता है उसकी। तो इसमें भी डबल ऑटो कट लगे हुए आते हैं कंपनी से। अगर आपको, अभी मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ दूसरा ऑटो कट मैं जिसकी बात कर रहा हूँ, दूसरा वो कौन सा है। अधिकतर आपको एक ही देखने को मिलता है, जो दूसरा है उसको कौन सा है। तो आप देखें, इससे पहले आपको इसके क्लिप हटानी है पेचों की, इनको आप हटा लीजिए और जब ये आपकी हट जाएंगी तो ये आपका press का जो फ्रेम है बाहर निकल आएगा। यहाँ पे इस तरीके से आप हटा लीजिए। अगर आपको आ, मतलब समझ में नहीं आता है सिंबल वगैरह तो आप इसका पहले फ़ोटो क्लिक कर लें खोलने से, खोलते टाइम, और फिर जैसे तार आपने हटाए वैसे कि इसको लगा दें। तो यहाँ पे मैंने इसको खोल लिया है और खोलने के बाद दोस्तों ये आपका press open हो गया है। अब आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर एक ऑटो कट तो यह है जिस नॉब को हम घुमाते हैं और दूसरा ये है जिसको मैं अभी खोल रहा हूँ, यहाँ पे निकाल रहा हूँ। तो यहाँ से आप देख लें, ये एक सेंसर टाइप का ऑटो कट होता है, मतलब हीटिंग होते ही, मतलब इसमें ऐसा कुछ नहीं होता, एक रेजिस्टेंस टाइप में होता है, इसके अंदर कोई लिक्विड होता है जो गर्म होकर पॉइंट छोड़ देता है और जैसे ही ठंडा होता है तो वापस टच हो जाता है। अधिकतर कुछ टाइम बाद ये ख़राब हो जाता है। तो आप इसको कुछ, अगर आपको ये मिल जाता है तो आप इसको नया चेंज कर दीजिए, अगर नहीं मिलता है तो आप इसको डायरेक्ट कर कर भी चला सकते हैं। उस कंडीशन में आपको ये ऑटो कट है जो मतलब मेन ऑटो कट है जिसको हम नॉब घुमाते हैं वो काम करेगा। तो यहाँ पर मैंने इसको फ़िलहाल डायरेक्ट कर कर आपको चेक करके दिखाऊंगा, क्योंकि मैंने जब इस press को चेक किया था तो ना तो इसमें इंडिकेटर आ रहा था, ना ये हीट हो रही थी, बिल्कुल बंद थी ये press, ना इसकी सीरीज बोल रही थी। तो इसको मैंने डायरेक्ट कर दिया है और उसके बाद जो यहाँ पर डायरेक्ट किया है इस पत्ती को आप थोड़ा ऊंचा रखें और इसमें स्लीव चढ़ा लें। मैंने अभी फ़िलहाल सिर्फ आपको चेक करने के लिए फिट करके इसको बताया है, कंप्लीट नहीं किया है मैंने। इसमें नया ऑटो कट डालकर फिर वापस पैक करना है, क्योंकि अभी सिर्फ आपको जस्ट समझाना था इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया है कि आप इस तरह कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको ये मार्केट में नहीं मिलता है तो ही ऐसा करें, अगर मिल जाता है तो नया चेंज कर देंगे तो बहुत अच्छा होता है। क्योंकि इसमें जो ये, ये ऑटो कट ख़राब हुआ है, ये वाला जब ख़राब होता है जब आपका ये बीच वाला ऑटो कट कम काम करता है या फिर ये चिपक जाता है, तो आप इसको चेंज कर दीजिए। मैंने फ़िलहाल डायरेक्ट किया है और आपको सिर्फ समझाने के लिए बताया है इसमें। और इसी तरह वापस आप इस press को फिट कर देंगे। आपको सारे स्टेप फॉलो करने हैं और यहाँ पर आपको देखना है, मैं दिखाने की कोशिश करूँगा। यहाँ पे अर्थिंग का निशान है ये, और इधर न्यूट्रल और फेस का, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और वैसे कैसे ही आपको इसमें तार लगा देना है जैसे हमने खोले थे। अब हम इसको फिट करेंगे। वायर मैंने लगा दी, आप यहाँ देख सकते हैं। अब हम उसको फिट करेंगे। पहले वो तीन पेज लगा दिए, इसके बाद हम इसका ऊपर का ये, आ, ये लगाएंगे और इसके बाद इसके वायर को सेट करेंगे, फिर आगे के पेच लगाकर सारे पेच हमने जैसे खोले हैं एज it वैसे ही आपको ये लगा देने हैं और लगाने के बाद यहाँ पर आप देखें, पीछे के जो दो पेच हैं मैं इनको कस दूँगा और इसके बाद इससे पहले जो आगे का एक पेच है उसको कस दूँगा और उसके बाद इसकी नॉब वगैरह लग जाएगी। तो बहुत आसान है और बहुत सिंपल तरीके से आप इसको खोल सकते हैं, कोई परेशानी इसमें आपको नहीं आने वाली है। तो यहाँ पे ये दो पेच मैंने पीछे वाले कस दिए और एक आगे वाला कसूँगा और उसके बाद इसकी लीड वगैरह कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद मैं इसको आपको चेक करा के भी बताऊंगा इसका इंडिकेटर और ऑटो कट काम कर रहा है। तो यहाँ पे ये आपने ये पेच कस दिए हैं और इसके बाद इसका जो आगे का नॉब है जिससे हम पंप करते हैं, मतलब पानी का पानी और इसके अंदर डलता है, पानी का ये नीचे पानी छोड़ती है नीचे की तरफ से। जैसे कोई कपड़ा हैवी है उसको पानी चाहिए तो उसके लिए भी आप उसको इस्तेमाल में ले सकते हैं। यहाँ पानी डलता है आगे होल में और ये नॉब आपको ऐसे लगा देनी है। और इसके बाद इसके अंदर आपने आगे एक छोटा पेच खोला था, वो पेच भी आपको लगाना है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये छोटा वाला पेच आपको ऐसे ही लगा देना है और इसको टाइट कस देना है। और इसके बाद हम इसकी नॉब लगाएंगे और नॉब लगने के बाद ये आपकी कंप्लीट हो जाएगी प्रेस। और इसके बाद ऐसे आपको ये लगा देनी है और इसको हल्का सा घुमा देना है। तो यहाँ पे ये इस तरह काम कर दिए। और अब इसकी लीड को आपको सेट करना है घुमाकर, यहाँ पर लॉक टाइप में ये लग जाती है जो खींचेगी नहीं आपकी। और इसके बाद इसका पीछे का ढक्कन आपको लगा के फिक्स कर देना है इस तरीके से। आप देख सकते हैं यहाँ पर इसमें लॉक होते हैं नीचे की तरफ से, इस तरह लगाकर आपको एक पेच कस देना है। ये कंप्लीट आपकी प्रेस हो गई है। अब आप इसको चेक कर सकते हैं आपकी प्रेस ओके है। दोस्तों सीरीज से चेक करना, इसमें अर्थिंग वगैरह नहीं होना चाहिए, अगर अर्थिंग होगा तो आपको परेशानी हो सकती है। तो ये आपकी प्रेस कंप्लीट है। मैं इसका वायर लगाऊंगा और फिर इसको चेक करके आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे इंडिकेटर आएगा और इसका ऑटो कट भी काम करेगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये प्रेस आपकी कंप्लीट हो गई है और इसमें इंडिकेटर आ गया है। अब मैं इसको ऑन ऑफ करके भी आपको दिखाता हूँ। आप यहाँ देख सकते हैं ये फुल काम कर रही है, मतलब पूरा ऑटो कट इसका अच्छे तरीके से काम कर रहा है। आप यहाँ देख सकते हैं, आप देखें यहाँ पर इंडिकेटर है नीचे इसका बीच में नॉब के पास देखिए इंडिकेटर आ गया। और जैसे मैं इसको बंद कर रहा हूँ तो बंद भी हो रहा है और ये वर्क भी कर रहा है।
तो दोस्तों इस तरह इसको आप सही कर सकते हैं और अगर इसके अलावा आपको कोई भी परेशानी आती है इसमें तो आप कमेंट करें, हम उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।